दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे pm internship yojana के बारे में, क्योंकि इसमें हर युवाओं को 5000 रुपये जो है प्रति माह दिए जा रहे हैं। इसका फॉर्म भरने की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुके हैं। 10वीं पास अगर आप हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंटर्नशिप एक प्रकार से समझिए ये शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा, जिसमें आप अपने मनचाहा ट्रेडों में जो आप चाहे सीखना वो आप इसमें सीख सकते हैं और जब तक आप सीखेंगे तब तक आपको 5000 रुपये जो है इसमें दिए जाएंगे। ये परमानेंट नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। एक सालों का ड्यूरेशन होता है इसका कोर्स का। एक साल तक आपको 5-5 हज़ार रुपये जो है आपको मिलेंगे। तो पूरी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इसका फॉर्म आपको भरना है, स्टेप बाय स्टेप सभी प्रोसेस अगर आपको समझना है तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर दीजिए और ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलता हूं, स्टेप बाय स्टेप बताता हूं कि कैसे pm internship yojana के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे हम pm internship yojana के जो ऑफिशियल Website है इस Website पर है। इस Website पर इंटर्नशिप के बारे में पूरी जानकारी बताई गई है कि इसमें क्या बेनिफिट मिलेंगे। सबसे पहले समझ लीजिए कि ये जो इंटर्नशिप आपके प्रोग्राम होंगे ये 12 महीने की होने वाली है और इसमें आपको प्रैक्टिकल नॉलेज आपको दिए जाएंगे जो कि इंडिया के टॉप कंपनी है उनके द्वारा। इसमें जब आपकी सिलेक्शन होती है तो 4500 रुपये गवर्नमेंट देती है और जो भी इंडस्ट्री जिनका भी आपको ट्रेनिंग के लिए अलॉट किया जाएगा वो 500 देती है। कुल मिलाकर आपको 5000 रुपये हर महीने आपको देखने को मिलेगा। अब जब अभी आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के बाद इसका एक लिस्ट जारी होगा, वो सिलेक्शन लिस्ट होगा। सिलेक्शन लिस्ट में अगर आपको नाम आता है तो एक मोस्ट आपको 6000 रुपये की जो बेनिफिट है आपको मिलेगी। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी उम्र कम से कम जो होगी वो 21 साल, अधिकतम 24 साल आपकी होनी चाहिए। और अभी वर्तमान समय में आप कहीं जॉब नहीं करते हो, आप ये भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा बताया गया है कि अभी आप वर्तमान समय में कहीं भी फुल टाइम स्टडी जो है अगर आप करते होंगे तो फिर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि आप जानते होंगे एक बार में आप कहीं एक ही चीज़ कर सकते हैं। ये भी इन्होंने क्लियर बताया है कि not enrol full time education अगर कहीं है तो आप इसके लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी जो पारिवारिक इनकम होगी वो 8 लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। आपके परिवार में कोई भी सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए, ये आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर अप्लाई करना है तो यहाँ पर ऑप्शन मिलता है रजिस्टर now का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, या आप इस Website पर आने के लिए गूगल ओपन करेंगे, गूगल में टाइप करेंगे ऑनलाइन अपडेट STM, या Website मिलेगा, इससे आपको ओपन करना है। और जैसे ही Website ओपन करते हैं नीचे सरकारी योजना का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको एक लिंक आपको मिल जाएगा पीएम इंटर्नशिप पोर्टल का, या आप डायरेक्ट इस सर्च बॉक्स में लिखेंगे पीएम इंटर्नशिप और सर्च करेंगे तो आपको पीएम इंटर्नशिप पोर्टल का ये लिंक मिलेगा, जहां पर इस स्कीम के बारे में पूरी जानकारी बताई गई है। आप पूरी जानकारी समझ सकते हैं, इसका जो भी मापदंड है, आवेदन कौन कर सकते हैं, इसके अलावा क्या आपको सहायता मिलेगी, इसमें चयन प्रक्रिया कैसे होगा, स्टाइपेंड और इसकी अवधि क्या होगी, ये सभी प्रक्रिया को समझिएगा। अगर डिटेल में चाहिए जानकारी तो इसके ऊपर में मैंने ऑलरेडी नोटिफिकेशन के ऊपर वीडियो बनाया है, इस वीडियो को देखकर पूरी विस्तृत जानकारी समझ सकते हैं। अप्लाई करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आपको जो है अप्लाई का यहाँ पर लिंक मिलता है, जिसके सामने क्लिक करना है। आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद रजिस्टर now का जो ऑप्शन मिलता है जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद इस चेकबॉक्स पे आपको टिक करना है अगर आपका आधार से मोबाइल नंबर लिंक है तो, और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा उस पर एक OTP जाएगा, उस OTP को यहाँ पर फिल करेंगे और एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। OTP अगर रिसीव ना हो तो एक ऑप्शन रिसेंड OTP का मिलेगा, जिस पर क्लिक कर कर OTP दोबारा भी अनवा सकते हैं। उसके बाद आपको कंसेंट देना है, चेकबॉक्स पर टिक करना है, एक ऑप्शन I agree का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपके नंबर पर एक पासवर्ड भेजा गया होगा, तो करेंट पासवर्ड में जो पासवर्ड अभी मिले हैं उससे डालेंगे। नया पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, उसी पासवर्ड को कंफर्म करना है और एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रखिए ABCD का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल, कोई भी अंक आप जरूर उपयोग करें, तभी आपका पासवर्ड लेगा, तभी आप सबमिट करें। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है अपडेट होता है। अब आपको eKYC करना होगा। eKYC के लिए आपको डिजी लॉकर बताए गए हैं कि आपको मेरी पहचान के पोर्टल पर जाकर अपना eKYC प्रक्रिया को कंप्लीट करना होगा। तो प्रोसीड विथ मेरी पहचान वाले जो विकल्प दिए गए हैं जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे आपका आधार नंबर मांगा जाएगा, तो आप अपना आधार नंबर डालेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, एक ऑप्शन नेक्स्ट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके आधार से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होंगे एक OTP भेजा गया होगा, OTP को यहाँ पर फिल करेंगे और एक ऑप्शन कंटिन्यू का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो डिजी लॉकर अकाउंट है मेरी पहचान के माध्यम से कंप्लीट होता है। अब आपको MPIN create करने की आवश्यकता होगी। आप MPIN create करेंगे। अगर पहले से आपका MPIN बना होगा तो आपको बताएगा कि आपका जो है यहाँ पर ऑलरेडी रजिस्टर है, आप अपना MPIN डालें तो अपना 6 डिजिट का MPIN डालेंगे, फिर कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपकी जो डिटेल है ये ऑटोमेटिक उठा लेता है। अब आपको सिंपली इसको अलाउ करना है, तो नीचे में अलाउ का ऑप्शन मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने आपका जो पर्सनल डिटेल है वो लगभग फिलअप रहेगा, जैसे आपका फोटो है, आपका नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, पिताजी का जो भी नाम है देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको करना है कि कैटेगरी बताना है, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है जैसे हाउस नंबर या अपार्टमेंट नंबर वो बताएंगे। अगर वार्ड नंबर है तो वार्ड नंबर भी बता सकते हैं। जो भी एड्रेस होगा आप विलेज एड्रेस 1 में, एड्रेस 2 में पोस्ट ऑफिस, अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, और ब्लॉक बताएंगे, विलेज बताएंगे और यहाँ पर पिन कोड आपको बताना है। अगर किसी का यहाँ पर जो परमानेंट एड्रेस है और प्रेजेंट एड्रेस, करेंट एड्रेस दोनों सामान्य है तो इस चेक बॉक्स पर आपको एस करना है। अगर अलग अलग है तो आप नो कर कर करेंट एड्रेस की जानकारी भरेंगे। वही अगर आप नो करते हैं तो ये सारी जानकारी आपको भरनी है। अगर आप दिव्यांग है तो यहाँ पर एस करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो डिटेल है वो सेव होगा। अब आप आते हैं पर्सनल डिटेल में, जिसमें सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर देखने को मिलेगा। अल्टरनेट नंबर है तो आप दे सकते हैं। आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे, उसके बाद सेंड OTP पे क्लिक करेंगे। ईमेल पर एक OTP जाएगा, OTP को फिल कर कर इसे वेरीफाई करेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे क्वालिफिकेशन की जानकारी पूछेगी, तो क्वालिफिकेशन आपका जो भी हो, जैसे आप 10वीं है तो 10वीं को टिक करेंगे, ITI है तो ITI, या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन किए हैं वो जानकारी आप बताएंगे। जैसे कोई 10वीं है तो 10वीं को सिलेक्ट करेगा। आपका जो भी कोर्स होगा यहाँ पर कोर्स बताना है। जैसे हो सकता है आपने आर्ट्स किया हो, कॉमर्स या PCB, ये साइंस वाले कैंडिडेट को ये जानकारी देने की आवश्यकता होती है। फिर आपका जो भी स्ट्रीम होगा वो बताएंगे, किस बोर्ड से आपने पढ़ाई किया है वो बोर्ड बताएंगे, जिस भी स्कूल या कॉलेज से पढ़ाई किया होगा वो बताएंगे, पासिंग ईयर बताएंगे। अब यहाँ पर बताएंगे कि आपका जो मार्क्स है वो किस प्रकार मिला है, परसेंटेज, CGPA, वो जानकारी बताएंगे। जैसे अगर परसेंटेज में होगा तो परसेंटेज बताएंगे। जो भी आपका मार्कशीट होगा उसको आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। यहाँ पर बोला गया अपलोड सर्टिफिकेट, तो सर्टिफिकेट ही अपलोड कीजिएगा। और ये PDF format में बोला गया है 2 MB से नीचे होनी चाहिए। इसको अपलोड कर कर यहाँ से सेव करेंगे। इससे अनुसार आप 12th किए हैं तो 12th की भी जानकारी ऐड कर लेंगे, ग्रेजुएशन की है तो ग्रेजुएशन की भी जानकारी आपको ऐड कर लेनी है सेव कर कर कर। अब अगर आपको PDF नहीं बनाना आता है तो गूगल में कन्वर्ट JPG to PDF लिखेंगे, ये फर्स्ट वेबसाइट मिलेगा। यहाँ से जो भी आपका मान लीजिए सर्टिफिकेट है उसको यहाँ से अपलोड करेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा कन्वर्ट टू PDF, जिस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको डाउनलोड करेंगे तो ये PDF में डाउनलोड हो जाएगा। इस अनुसार क्वालिफिकेशन को आप ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप बैंक डिटेल में आते हैं, जिसमें आपसे पूछा गया है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो आधार सीडेड है, तो आप यहाँ पर एस करेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड प्रोसीड का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप अगले स्टेप में आते हैं, स्किल एंड लैंग्वेज की जानकारी पूछी जाएगी, जिसमें पूछा गया कि आपके पास किस किस प्रकार की स्किल है। जैसे जो भी स्किल होगा यहाँ पर आप उस स्किल को चयन करेंगे, वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो आप एक से अधिक भी स्किल यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, मल्टीपल स्किल का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है। स्किल को ऐड करने के बाद तो सारा स्किल आपका इस प्रकार ऐड होता हुआ देखने को मिलेगा। अब आप जो भी लैंग्वेज जानते हैं जैसे हिंदी, इंग्लिश, तो आप यहाँ पर लिखेंगे, आप उससे बताएंगे। उसके बाद अगर आपके पास पास्ट में कोई एक्सपीरियंस रहा है तो उसके बारे में जानकारी देंगे। एडिशनल कोई सर्टिफिकेशन है आपके पास तो आप दे सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। अदर कोई डिटेल देना चाहे तो आप दे सकते हैं, उससे आप छोड़ सकते हैं। साथ में आप चाहते हैं कि आपकी जो डिटेल है इससे अगर किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट पोर्टल पर या कोई स्कीम हो कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम हो वैसे में अगर आपको एलिजिबल आप हैं तो आपको दिया जा सके तो आप इस चेक बॉक्स पर टिक करें। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट प्रोफाइल का, जिस पर आपको क्लिक करना है तो आपका प्रोफाइल कंप्लीट होगा। उसके बाद अगर आप चाहते हैं इसमें कुछ एडिट करना तो अभी भी एडिट कर सकते हैं, और आप चाहते हैं अपना सीवी जनरेट करना तो एक ऑप्शन मिलता है जनरेट सीवी, जिस पर क्लिक करना है और आपकी जो भी डिटेल है जो आपने फिल किया वो सारा देखने को मिलेगा। आप यहाँ से डाउनलोड और रिज्यूम पे क्लिक कर कर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब जब आप इतना चीज़ कर लेते हैं तो आपके सामने अगला ऑप्शन आता है, यहाँ पर देखने को मिलता है इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी। अब जो आपने डिटेल फिल किया है उस डिटेल के अकॉर्डिंग जो भी इंटर्नशिप के लिए आप एलिजिबल होंगे वो सारा इंटर्नशिप आपको खुलेगा। फिलहाल के अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ पोर्टल सही से काम नहीं कर रहा है, इसलिए मैं आगे की प्रोसेस नहीं दिखा पा रहा हूँ। अभी आप प्रोफाइल को कंप्लीट कर कर रखिए, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी पर क्लिक कर कर कुछ ज़्यादा करना नहीं है, जो भी इंटर्नशिप आपको खुलेगा आप उसमें से जो भी इंटर्नशिप के लिए आप चाहते हैं अप्लाई करना, बस आपको अप्लाई वाले विकल्प पर क्लिक करना, अप्लाई हो जाएगा। और यहीं से अपना एप्लीकेशन का स्टेटस भी आप ट्रैक कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको दे दिए गए हैं। तो अभी आप सभी को इस प्रकार जो है अपना प्रोफाइल को कंप्लीट करना है, अपना रिज्यूम डाउनलोड करना है, और अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहीं से इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी पर जाकर अप्लाई भी कर सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि pm internship yojana के लिए कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहेगी। वीडियो कैसा लगा अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिए, सभी लोग इसके लिए अप्लाई कर पाए। धन्यवाद, जय हिंद।